और स्टैंड इस तरीके से डबल सपोर्ट के साथ आता है। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल bansidhar fashion point में। मैं आप सभी का दोस्त बीटू सिंह जाट। आज हम जानेंगे डेसन और लुके दोनों ही इंडस्ट्रियल मशीन है और दोनों ही सिंगल नीडल मशीन है और दोनों की रेंज लगभग सेम है और दोनों में से कौन सी बेस्ट होती है वो हम देखेंगे और कौन सी मशीन सबसे बढ़िया चलती है वो हम देखेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं कि दोनों में से कौन सी मशीन दमदार है। दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं डेसन मशीन के बारे में। देखिए इसका बटन यहाँ होता है, इस तरीके से मशीन ऑन होती है और इसमें एलईडी के कुछ इस तरीके से दो मोड दिए जाते हैं। तो ये मशीन कुछ इस तरीके से आती है, मीटर इस तरीके से आता है और इसका साउंड और वाइब्रेशन बहुत कम है। देखिए ये इसका साउंड और वाइब्रेशन है। बाकी ये मशीन का जो ये लीवर है ये भी बहुत स्मूथ है, एकदम स्मूथ है और इस तरीके से धागा डालने की चीज़ें बनी हुई है। बॉबिन वाइंडर कुछ इस तरीके से है, कम स्पीड में भी ये ऑयल फ्लो करता है। अब हम आ जाते हैं लूके पर। देखिए लूके मशीन कुछ इस तरीके से दिखती है और इसका जो बटन होता है वो यहाँ होता है बैक साइड में। तो हमें इस तरीके से इसका बैक साइड का बटन ऑन करना पड़ता है और इसमें डायरेक्टली लाइट होते हैं एलईडी और इसमें इस तरीके का बटन होता है जिससे कि इसके लाइट को एडजस्ट किया जा सकता है और मीटर कुछ इस तरीके से फ्रंट पे दिखता है। इस मशीन में भी ऑयल कम स्पीड पे फ्लो होता है और ये भी काफ़ी साउंड प्रूफ मशीन है और इसकी सिलाई भी काफ़ी बढ़िया आती है। तो दोस्तों दोनों ही मशीन में साउंड प्रूफ होता है। अब हम देख लेते हैं डेसन मशीन में यहाँ पर ब्रांडिंग दी गई है उसकी और इस लूके मशीन में देखिए एम्बॉस पर ही ब्रांडिंग दी गई है। इस तरीके से लूके का ब्रांड दिया गया है और साथ में ये जो इसका स्टैंड है ये भी कुछ इस तरीके से दिखता है और देखिए वो जो दिख रहा है आपको वो भी लूके का ब्रांड उन्होंने बताया है। और स्टैंड इस तरीके से डबल सपोर्ट के साथ आता है। वहीं हमारे डेसन का जो स्टैंड है वो सिंगल सपोर्ट के साथ आता है और ये इसका जो टेबल है वो बहुत अच्छी क्वालिटी का है और साथ में लूके मशीन का टेबल भी बहुत अच्छी क्वालिटी का आता है। हमने आपको दोनों ही मशीन की सिलाई बताई थी और उसमें टेस्टिंग किया था दस कपड़ों का, तो दस ग्यारह कपड़े हमने लूके मशीन पर चलाए थे और दस ग्यारह कपड़े हमने डेसन पे चलाए थे। तो दोनों ही मशीन हर कपड़े पे इजीली चल जाती है।
और हम जान लेते हैं कि कौन सी मशीन कितना बिल खाती है। एक्चुअली में होता यह है कि इसकी जो मोटर आती है वो सर्वो मोटर आती है। अगर आप उसे चलाओगे तभी बिल खींचेगी, ऐसे बिल नहीं खींचेगी। दोनों ही मशीन में सर्वो मोटर आती है, तो ये ज़्यादा बिल नहीं लेती है। अगर आप कंटिन्यू दिन भर यूज़ करते हो तो दो से तीन यूनिट लेगी, उससे ज़्यादा नहीं लेगी। वो भी बहुत ज़्यादा हो गए। मेरा अभी तक के दो से तीन यूनिट एक मशीन ने नहीं लिया है। हमारे पास जब दो तीन मशीन इकट्ठी चलती है तब जाके दो या तीन यूनिट आता है, और वो भी दिन भर चलना पड़ता है। वो भी सुबह दस बजे से अगर मशीन चालू होती है, रात में ग्यारह बजे तक के एक जैसा चलती है, तब जाके दो या तीन यूनिट ये मशीनें लेती है। दोस्तों देखिए, लुके मशीन की टॉप स्पीड है थर्टी थ्री, मतलब ये तैंतीस सौ टिप लेगी एक मिनट में, और इसे बढ़ा भी सकते हैं अंदर से मीटर में जाकर। मगर मैं आपको बोलता हूं कि कोई भी मशीन को तीन हज़ार से ज़्यादा ना चलाए। और वहीं हमारी डेसन की स्पीड हम देखते हैं कितनी है। डेसन की स्पीड सैंतीस सौ है, तो हमें सैंतीस सौ पे नहीं तीन हज़ार पर ही चलाना चाहिए। अगर आपको आपकी मशीन की उम्र लंबी चाहिए तो इन्हें तीन हज़ार से ज़्यादा ना चलाएं, क्योंकि मशीन हो जाएगी जल्दी ख़राब और फिर आएगी उसमें प्रॉब्लम। तो पाँच हज़ार ट्रिप, दस हज़ार ट्रिप ना करें, सिर्फ जितना तीन हज़ार पर ही चलाए। तो दोस्तों दोनों की स्पीड इतनी आती है। अब हम देख लेते हैं बॉबिन बाइंडर को। तो देखिए बॉबिन जो बाइंडर है लूके का मुझे काफ़ी अच्छा लगा, हाई क्वालिटी का लगा, बहुत सुंदर लगा। इसका जो बॉबिन बाइंडर है बहुत ही शानदार क्वालिटी का है। वही हमारा डेसन का जो बॉबिन बाइंडर है वो भी अच्छी क्वालिटी का है, मगर ठीक ठाक है। सभी मशीनों में इस तरीके से आता है। इन लोगों ने कुछ नया किया है जो कि बहुत ही सुंदर दिखता है। और मुझे इस मशीन में एक प्रॉब्लम लगी जो कि है हमारा ये वाला लीवर। ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड है, इसमें ताकत लगती है काफ़ी अप डाउन करने में। ये हो सकता है कि इस मशीन में प्रॉब्लम हो, इसका स्प्रिंग टाइट हो, उस कारण से ये हो सकता है। बाकी ये जो मशीन का लीवर है ये बहुत ही स्मूथ है, एकदम स्मूथ है, बहुत हल्की ताकत से ही ये नीचे हो जाता है। और इन सबसे ज़्यादा स्मूथ आता है जैक मशीन का, वो तो बहुत ही स्मूथ मक्खन है भाई। वो चीज़ मुझे इन दोनों मशीन में नहीं मिली। दोस्तों दोनों ही मशीन में कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं आता है, ऑलमोस्ट सेम सेम ये दोनों मशीन है। इसका रील स्टैंड भी देखिए कुछ इस तरीके से आता है, इसमें इस तरीके से रील स्टैंड दिया गया है। वहीं लूके मशीन का जो रील स्टैंड है इसमें थोड़ी सी कलाकारी ज़्यादा करी गई है। देखिए दो पिनें यहाँ से निकाल दी गई है, इनमें से धागा नहीं निकाल पाए तो इन पिनों में से निकाल लीजिए और इस तरीके से ये दिया गया है। तो थोड़ा सा लुके इस जगह पर आगे हो जाती है। जैसे कि मशीन के स्टैंड में इसका जो लुके का स्टैंड है वो थोड़ा सा हाई क्वालिटी का आ जाता है, वहीं डेसन का थोड़ा सा नॉर्मल आ जाता है। तो दोनों ही मशीन अपने आप में बहुत ही शानदार मशीन है। तो दोस्तों अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको दोनों में से कौन सी मशीन सही लगती है। अगर दोस्तों आपको ये छोटी सी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो दोस्तों जल्दी ही मिलते हैं हम इस मशीन के दूसरे कंपैरिजन में, जो कि हम करेंगे जैक मशीन के साथ। तो मिलते हैं जल्दी ही उस वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।